डियर चिल्ड्रन, मैं दुलारचंद दास स्वागत करता हूं आप सभी का। बच्चों, हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है और हमारे यहाँ जो कृषि होता है वो मानसून पे डिपेंड करता है और इसके लिए हमारे देश के किसान जो होते हैं वो काफ़ी मेहनत करते हैं, फिर भी उनकी दशा आज भी दयनीय है। तो आज हम लोग इस चैप्टर में किसान और खेती के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये है unit 6, things we make and do, और ये चैप्टर 6.1 है। ये Class 5 का साइंस बुक है और चैप्टर का नाम है Growing Food. Growing Food का अर्थ है उपजाए जाने वाले भोजन, जो किसानों द्वारा सभी के लिए भोजन उपजाए जाते हैं। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर का अर्थ होता है कृषि, जिसको हिंदी में कृषि बोला जाता है। Agriculture is derived from two Latin words, ager which means field and culture which means cultivation. Agriculture दो लैटिन शब्दों से लिया गया है। एगर, एगर का अर्थ है भूमि और कल्चर, कल्चर का अर्थ है खेती। Agriculture thus means cultivation of land. Agriculture मतलब कृषि का अर्थ हो गया भूमि की खेती। कृषि का अर्थ भूमि का खेती। With the development of agriculture man's life changed as he became a food producer. कृषि के विकास के साथ ही एक खाद्य उत्पादक के रूप में मनुष्य का जीवन बदल गया। Man settled down at one place and learn to live in groups and this was the beginning of cultivation. मनुष्य एक जगह पर बस गए, उसने समूहों में रहने के लिए सीख लिया और यह खेती की शुरुआत थी। Water crops and when they grown. फसल क्या होते हैं और कब उगाए जाते हैं। Plants that are grown in field are called crops. खेत में उगाए जाने वाले पौधे को फसल कहा जाता है। There are two main seasons for cultivating crops in India. Bharat में फसलों की खेती के लिए दो मुख्य मौसम होते हैं। These are rabi and kharif season. ये रबी और खरीफ के मौसम होते हैं। Rabi crops are wheat, gram and peas. रबी फसलें गेहूं, चना और मटर हैं। They are sown in the month of November to December and harvested between the months of April and June. इसे नवंबर से दिसंबर के महीने में बोया जाता है और अप्रैल से जून के महीने के बीच काटा जाता है। Kharif crops are rice, maize and bajra. खरीफ की फसलें चावल, मक्का और बाजरा है। They are sown during the months of April to July and harvested during July to November. इन्हें अप्रैल से जुलाई के महीने में बोया जाता है और जुलाई से नवंबर के बीच काटा जाता है। Some short duration crops like sunflowers, vegetables and fruits are grown in between the above two crop seasons. कुछ छोटी अवधि की फसलें जैसे सूरजमुखी, सब्जियां और फल ऊपर दिए गए दोनों फसलों वाले मौसम के बीच में ही उगाए जाते हैं।
These are called zaid crops. इसे जैद फसलें कहा जाता है। Which are the agriculture practices? कृषि पद्धतियाँ कौन सी हैं? All the activities which are involved in the cultivation of plants from the preparation of the soil to harvesting of crops are known as agricultural practices. खेती की सभी गतिविधियां मिट्टी की तैयारी से लेकर फसलों की कटाई तक कृषि पद्धति के रूप में जाना जाता है। Tools and supplements used for agriculture practice are called agriculture implements. कृषि पद्धति में उपयोग किए जाने वाले औजार और अनुपूरक कृषि उपकरण कहलाते हैं। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, मिट्टी की तैयारी। Soil is loosened by ploughing and harrowing. मिट्टी को जोतकर और दोहन करके उसे ढीला किया जाता है। Loose soil helps in aeration and improve the water holding capacity of the soil. Loose मिट्टी हवा धारण कर पाती है और जल धारण की क्षमता में सुधार होती है। Farmers use plough made of iron and wood. किसान लोहे और लकड़ी से बने हल का उपयोग करते हैं। Earlier animals were used to pull the ploughs, but nowadays farmers use tractors to drag it across the field. पहले जानवरों को हल चलाने के लिए उपयोग किया जाता था, परंतु आजकल के किसान ट्रैक्टर का उपयोग खेत को जोतने के लिए करते हैं। Soil plank is a tool used to break large pieces of mud. Soil plank एक औजार है जिसे मिट्टी के बड़े टुकड़ों को तोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है। Soil is pressed with help of soil leveller after ploughing to prevent erosion. मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए खेत जोतने के बाद सॉइल लेवलर से उसे दबा दिया जाता है। प्लांट न्यूट्रिएंट्स, पौधे के लिए पोषक तत्व। To increase productivity farmers also mix nutrients in the soil. उत्पादकता को बढ़ाने के लिए किसान मिट्टी में पोषक तत्व भी मिलाते हैं। Nutrients are of two types. पोषक तत्व दो प्रकार के होते हैं। नंबर वन में नेचुरल मैन्योर, प्राकृतिक खाद। Manure are decayed remains of plants and animals excreta. वैसे खाद जो पौधे और जानवरों के अवशेषों से बनते हैं। नंबर टू में केमिकल फर्टिलाइजर, रासायनिक उर्वरक। These are artificial and nutrient specific such as urea. ये कृत्रिम है और विशेष पोषक तत्व है जैसे कि urea. The best fertilizer for plant is NPK, nitrogen, phosphorus and potash potassium. पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक एनपीके होता है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास जिसको पोटेशियम बोला जाता है, ये सारे चीज़ मौजूद रहता है उसमें।
सोविंग द सीड्स, बीज का बोना या बीजों की बुआई। The process of putting the seeds in the soil is called sowing. बीज को मिट्टी में लगाने की प्रक्रिया को बुआई कहा जाता है। Seeds are either scattered by hand और with a seed drill at a correct depth. बीज या तो हाथ से बिखेरा जाता है या फिर एक बीज ड्रिल से सही गहराई में बिखेरा जाता है। A variety of seed drill are used for this purpose. बुआई के लिए अनेक प्रकार के बीज ड्रिल का उपयोग किया जाता है। वीडिंग, वीडिंग का अर्थ है खरपतवार। Weeding is the process of removing unwanted plants is बथुआ, ग्रास, जेवियर। खरपतवार अवांछित, अकारण उगे हुए पौधे को अवांछित कहा जाता है। अकारण उगे हुए पौधे को हटाने की प्रक्रिया है जैसे बथुआ, घास, जेवियर। ये जो खेतों में अकारण पौधे उगाते हैं जिसे हटाने की प्रक्रिया को वीडिंग कहते हैं। Which restrict the growth of crops, जो फसलों के विकास को बाधित करते हैं। Weeds compete with the crops for light, space, water and nutrients. खरपतवार प्रकाश, जगह, पानी और पोषक तत्वों के लिए फसलों से प्रतियोगिता करते हैं। Weeds are removed manually with a trowel, जिसे खुरपी कहा जाता है। खरपतवार को हाथों से खुरपी के द्वारा हटा दिया जाता है। The growth of weeds can be controlled by using weedicides. खरपतवार नाशक का उपयोग कर खरपतवारों की वृद्धि को नियंत्रित किया जाता है। इरिगेशन, इरिगेशन का अर्थ होता है सिंचाई। Crops in the fields to be watered at regular interval. नियमित अंतराल पर खेतों में फसलों को पानी देना आवश्यक है। The application of water to the crops in the field is known as irrigation. खेत में फसलों को पानी पटाने की प्रक्रिया को सिंचाई के रूप में जाना जाता है। Farmer use several methods for irrigating their crops. किसान अपनी फसलों की सिंचाई के लिए कई विधियों का उपयोग करते हैं। फ्लूइड इरिगेशंस, बहाव सिंचाई। Water from canals और tubewell enters the field and floods it. नहर या नलकूप से खेत में पानी दिया जाता है, वह बहाव सिंचाई होता है। फ्यूरो इरिगेशन, हल रेख सिंचाई। This method is used where crops are planted in a row. इस विधि का उपयोग वहां किया जाता है जहां फसल एक कतार में लगे होते हैं। Ridges and furrows are made in the field. क्यारियां खेत में बनी होती है। यहाँ पे दो वर्ड दिया हुआ है, अगर इन दोनों वर्ड को मिलाया जाए तो क्यारी ही बनेगा, इसलिए क्यारियां खेत में बनी होती है। Basin irrigation, बेसिन सिंचाई। Plants that need a lot of water are watered by this method. जिन पौधों को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है उसे इस विधि से पानी दिया जाता है। The field is made in the form of a basin. ऐसे खेत एक घाटी के द्वारा बने होते हैं। बेसिन का अर्थ होता है घाटी। स्प्रिंकल इरिगेशन, छिड़काव सिंचाई। This method involves spraying of water on standing crops. इस विधि द्वारा खड़े फसलों पर पानी छिड़काव किया जाता है। This method helps in the even distribution of water. यह विधि पानी के वितरण में भी मददगार होती है। It is widely used by farmers. यह किसानों द्वारा व्यापक रूप में उपयोग किया जाता है। हार्वेस्टिंग, फसलों की कटाई। हार्वेस्टिंग का अर्थ है फसलों की कटाई। Harvesting is the process of cutting and gathering of mature crops from the fields. खेतों से पके फसलों को काटने और जमा करने की प्रक्रिया को फसल कटाई कहते हैं। Harvesting of grain crops is called reaping. अनाज के फसलों की कटाई को रिपिंग कहा जाता है। A crop must be harvested at right time to obtain the maximum yield. अधिकतम उपज प्राप्त करने के लिए सही समय पर फसल की कटाई करनी चाहिए। Threshing. Crops like rice, wheat, bajra are threshed with the help of threshing machines manually और by using animals like bullocks and camels. चावल, गेहूं, बाजरा जैसे फसलों को थ्रेसिंग मशीन की मदद से या हाथों से या जानवरों से जैसे बैल और ऊंट के द्वारा अलग किया जाता है। थ्रेसिंग का अर्थ है कि जो फसल होता है उसके दाना को उसके पौधे से अलग करना, उसे थ्रेसिंग कहा जाता है। Winnowing. Winnowing is a process that separates grain from chaff. Winnowing इसका अर्थ होता है निष्पावन। विनोइंग एक ऐसी प्रक्रिया है जो अनाज से चेफ को अलग करती है। चेफ जिसको आम भाषा में गांव में लोग खखड़ी भी कहते हैं, वैसे अनाज के दाने जिसमें अनाज नहीं होते हैं, वो खाली होते हैं, उसे चेफ कहा जाता है। Threshed grain are tossed into air to separate them from chaff. अलग किए हुए अनाज को हवा में ऊपर से गिराया जाता है जिससे चेफ छंटकर अलग हो जाते हैं। The chaff blows away being lighter while the grains fall back on the threshing floor. Chaff, chaff मतलब खकड़ी। खकड़ी हल्का होने के कारण हवा के साथ उड़कर दूर में गिरता है जबकि अनाज उसी जगह जमीन में गिरता है। स्टोरिंग ऑफ ग्रेन्स, अनाज का भंडारण, मतलब अनाज को इकट्ठा करना, जमा करना।
Grains are dried completely and then stored safely in containers of sacks in dry places. अनाज को पूरी तरह सुखाया जाता है और फिर सूखे स्थानों में बोरियों के कंटेनर में सुरक्षित रूप से संग्रहित किया जाता है। A large amount of grains are stored in large containers called silos. Silos नामक बड़े कंटेनर में बड़ी मात्रा में अनाज को इकट्ठा किया जाता है। Fruits and vegetables are stored in cold storage. फलों और सब्जियों को कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड आइटम्स, खाद्य पदार्थों का परिवहन। Food grain, fruits and vegetables are transported from the field to the wholesale markets. अनाज, फल और सब्जियां खेत से थोक बाजार में ले जाया जाता है। Retailer buy food grain from wholesale markets. खुदरा विक्रेता थोक बाजारों से अनाज खरीदते हैं। Then people buy grain and pulses from nearby grocers, vegetable from green grocers and fruits from fruit sellers. फिर लोग पास के दुकान से अनाज और दाल खरीदते हैं, हरी सब्जियां सब्जी वाले से और फल फल वाले से खरीदते हैं। Once the food items are brought to home, they are cooked and served to everybody in the family. एक बार खाने की चीज़ें घर लाने के बाद उसे पकाया जाता है और परिवार में सभी को परोसा जाता है। Thus the journey of food ends in your plate. इस प्रकार भोजन की यात्रा आपकी प्लेट में आकर समाप्त हो जाती है। What are the different types of farming? विभिन्न प्रकार के खेती क्या है? Farming can be classified into four categories. खेती को चार श्रेणियों में बांटा जा सकता है। Arable farming is growing of crops and cereals. Arable farming से फसलों और अनाजों की उपज बढ़ रही है। अरेबल फार्मिंग का अर्थ है कृषि योग्य भूमि। कृषि योग्य भूमि से फसलों और अनाजों की उपज बढ़ रही है। Pastoral farming is raising livestock on farms. Pastoral farming से पशुपालन विकसित हो रहे हैं। This include cattle and sheep farms, cow shed, poultry farms and dairy farms. इसमें मवेशी, भेड़ फार्म, गाय shed, poultry farms and dairy farms शामिल हैं। These animals are raised for food and other products. ये जानवर भोजन और अन्य उत्पादों के लिए पाले जाते हैं। Mixed farming is a combination of both arable and pastoral farming. मिश्रित खेती में अरेबल और पेस्टोरल फार्मिंग दोनों का संयोजन है। It is less risky. इसमें बहुत कम जोखिम है। Losses from one product can be covered with profit from other products. यदि एक उत्पादन से नुकसान हो जाए तो दूसरे उत्पादन से उसकी भरपाई की जा सकती है। Horticulture is the production of fruits, vegetables, flowers and ornamental plants. बागवानी से फल, सब्जियां, फूल और सजावटी पौधों का उत्पादन होता है।
Types of farmers in India, Bharat में किसानों के प्रकार। There are five types of farmers in India. Bharat में पांच प्रकार के किसान हैं। वन नंबर में कमर्शियल फार्मर्स, जिसे वाणिज्यिक किसान कहा जाता है, और टेनेंट फार्मर्स, जिसे कार्मिक किसान कहा जाता है। थ्री नंबर में सबसिस्टेंस फार्मर्स, जिसे निर्वासित किसान कहा जाता है, नोमेडिक फार्मर्स घुमंतु किसान, और फाइव नंबर में सीजन्स माइग्रेटर्स, मौसम प्रवासी किसान। ये पांच प्रकार के फार्मर्स इंडिया में हैं। Commercial farmers, some farmers grow crops on large scale. वाणिज्यिक किसान, कुछ किसान बड़े पैमाने पर फसल उगाते हैं। They sell their crops and animals in order to make profit. वे लाभ कमाने के लिए अपनी फसलों और जानवरों को बेचते हैं। Such farmers are called commercial farmers. ऐसे किसानों को वाणिज्यिक किसान कहते हैं। सेकेंड नंबर में टेनेंट फार्मर्स, कार्मिक किसान। Tenant farmers do not have their own land. कार्मिक किसानों की अपनी जमीन नहीं होती। They work as agricultural labourers for daily wages on others farms. वे दूसरों के खेतों पर दैनिक मजदूरी के लिए मजदूर के रूप में काम करते हैं। सबसिस्टेंस फार्मर्स, निर्वासित किसान। Some farmers own a small piece of land. कुछ किसान भूमि के एक छोटे टुकड़े के मालिक होते हैं। They are small farmers who produce just enough to meet the needs of the family. वे छोटे किसान हैं जो परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त उत्पादन करते हैं। नोमेडिक फार्मर्स, घुमंतु किसान। Nomadic farmers are usually tribals. घुमंतु किसान आमतौर पर आदिवासी होते हैं। These farmers live in groups that move from place to place within a large area in search of fresh pastures to cultivate. ये किसान समूहों में रहते हैं जो खेती के लिए और चारागाहों की तलाश में एक बड़े क्षेत्र में जगह-जगह घूमते रहते हैं। सीजन्स माइग्रेटर्स, मौसम प्रवासी किसान। These are landless farmers who move from one place to another in order to earn money. ये भूमिहीन किसान होते हैं जो पैसा कमाने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। After the harvest of the crop, not much labour is required at the farm, so they migrate to the nearest towns and cities for various jobs. फसल कटाई के बाद खेत में अधिक श्रम की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए वे विभिन्न नौकरियों के लिए निकटतम कस्बों और शहरों की ओर पलायन कर जाते हैं। They returns to their farms at the time of cultivation. वे खेती के समय अपने खेतों में लौट आते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यह है इस चैप्टर का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है।
और क्वेश्चन नंबर टू में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री में ये जो क्वेश्चन नंबर थ्री है ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर फोर में गिव टू एग्जाम्पल्स, इसमें दो एग्जाम्पल्स देने के लिए कहा गया है। इस चैप्टर में इतना ही क्वेश्चन दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 6.1 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर वन में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, जो यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है और इसमें भी ट्रू फॉल्स लगा दिया गया है, जिसमें से सिर्फ ए नंबर का ट्रू है, बाकी सब फॉल्स है। क्वेश्चन नंबर थ्री जो इस चैप्टर का मेन क्वेश्चन आंसर है, early civilization developed on the river banks. Early civilization developed on the river banks because they provided a steady supply of drinking water and made the land fertile for growing crops. People in these civilizations could fishing and hunting the animals. Plowed soil is leveled with the soil leveler. Plowed soil is leveled with the soil leveler to prevent erosion. Loose soil helps in the growth of plants. Loose soil helps in aeration and improves the water holding capacity of the soil. Such soil helps in the growth of plants. Weeding is very important for the growth of plants. Weeds are unwanted plants that are compete with the crops for light, space, water and nutrients. It restricts the growth of crops. So weeding is very important. Fast food has replaced traditional food. People love to eat fast food. The number of fast food shops is growing every day. In busy life schedule today, people have not time to prepare traditional food, such that fast food replaced traditional food. Question number four में give two examples of the following, दो एग्जाम्पल्स इसमें देने के लिए कहा गया है और यहाँ पे उसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है। आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है और इस चैप्टर के साथ ही यह पूरा बुक भी खत्म हो जाता है। यह बुक खत्म होने के बाद आप लोगों को और दूसरे सब्जेक्ट्स का क्वेश्चन आंसर का वीडियो आप लोगों को मिलता रहेगा। आप लोगों को हमारे वीडियो से अगर मदद मिला है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और अदर सब्जेक्ट का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और दूसरे सब्जेक्ट्स के वीडियो के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।